अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आज हम चने की नारियल वाली सूखी सब्ज़ी बनाएँगे जो बिल्कुल ही इजी और कम टाइम में और कम इंग्रेडिएंट में बनती है। ये बहुत ही लाजवाब बनती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमने इसे चपाती के साथ सर्व किए हैं। आप इसे चावल की रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लाल वाले 250 ग्राम चने को ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दिए थे। अभी अच्छे से सोक हो चुके हैं। हम इसे कुकर में वन टीस्पून नमक डाल के इसे अच्छे से गला लेंगे। हमने इसे पाँच से छः सीटियाँ लगा के इसे अच्छे से गला लिए हैं। अब हम चेक करके बता रहे हैं ये अच्छे से गल चुके हैं। बॉईल किए हुए चने हमारे रेडी है। हमने इसे छान के निकाल दिए हैं। वन पैकेट हमने मैजिक मसाला ले लिए हैं। तीन मीडियम साइज़ प्याज को हमने चॉप में कट कर लिए हैं। तीन मीडियम साइज़ टोमेटो को भी हमने चॉप कर लिए हैं। आधा नारियल हमने ग्रेट करके ले लिए हैं। इस तरह से हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक, तीन से चार कलियाँ लहसुन के ग्रेट करके ले लिए हैं। हाफ़ टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा ले लिए हैं। तीन हरी मिर्च और थोड़े से करी पत्ता, दो टीस्पून हमने लाल मिर्च का पाउडर ले लिए है। सारी चीज़ें हमारी रेडी है। अब हम बनाने की तरफ़ चलेंगे। हमने एक कढ़ाई को गरम कर लिए है। उसमें हाफ़ कप ऑयल डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हमने ज़ीरा, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च और करी पत्ता सारी चीज़ें हमने डाल के इसे अच्छे से हमें सौटे करना है। जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, हमें इसी तरह कंटिन्यूसली चलाना है। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई रखा है। अब इसका कलर भी चेंज हो रहा है। इसका लाइट पिंक कलर आ चुका है। अब हम इसमें टमाटर जो हमने चॉप करके रख दिए थे वो इसमें डाल देंगे। टमाटरों को भी हम हाई फ्लेम पे थोड़ी देर इसी तरह चलाते रहेंगे क्योंकि टमाटर में पानी बहुत रहता है तो ये थोड़ी देर सूख जाए, बस इतना ही हमें सौटे करना है। अब इसमें नमक डाल देंगे और इसे हल्का सॉफ्ट होने तक उसे ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। हमें ज़्यादा इसे गलाना नहीं है, बस हल्का सॉफ्ट हो जाए हम मसाला डाल देंगे। अब इसमें हल्दी और मिर्च पाउडर डाल देंगे। मसाले को अच्छे से प्याज टमाटर में मिक्स कर लेंगे और बॉईल किया हुआ चना वो डाल देंगे। हमने इसका पानी बाकी रख दिए थे, बॉईल किया हुआ पानी। अब इसमें हम बॉईल किया हुआ चने का पानी डाल देंगे हाफ कप और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चने का टेस्ट अच्छे से मसाले में आ जाए। इसका पानी फेंकना नहीं है, हमें डालना ही है ताकि इसका टेस्ट अच्छे से आ जाए। अब इसमें हम मैजिक मसाला और गरम मसाला डाल देंगे। हमें मिर्च पाउडर कम लग रही थी, हम हाफ टी स्पून इसमें और डाल दिए। टोटल हमने ढाई टीस्पून मिर्च पाउडर डाल दिए। अब इसे हमें पाँच मिनट हमने इसे अच्छे से पका लिए थे। अब ये चने अच्छे से मसाले में पक गए हैं। अब इसमें नारियल का बुरादा डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें 10 से 15 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे हम इसे पका लेंगे ताकि नारियल का टेस्ट अच्छे से चने में आ जाए। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। हमें इसे ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, इतना ही हमें गीला रखना है। ये रोटी के साथ खाने के लिए बहुत अच्छा है। हमें इसे ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, ज़्यादा ड्राई भी नहीं करना है। बस इसी पॉइंट पे हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। अब हम इसमें हरी धनिया डाल देंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमारा नारियल वाले चने की सब्ज़ी अब रेडी हो चुकी है। हम इसे हरी धनिया से गार्निश कर लेंगे और इसे सर्विंग डिश में निकाल लेंगे।
नारियल वाली चने की सूखी सब्ज़ी की recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इंशाल्लाह ज़रूर पसंद आएगी।
मामा ये जो चने बनाते हैं हम लोग को बहुत पसंद आते हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमारी recipe पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट recipe के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारी रिक्वेस्ट है आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।